जिले में भारी बारिश वी जिसके कारण कई अलाकों में पानी भर गया और पेड़ी गेरने से कई घटनाय हुई है जहां पिछले दो दिनों में दो लोग उफनते नाले में बह गए और बताया जारा है कि उसमें से एक व्यक्ति का शव बरामत कर लिया है जबकि दुसरे का अब तक नहीं मिला पाया है और उसके शव का उस व्यक्ति का पता लगाने का प्रयास जारी है और अधिकारियों ने कहा कि बारिश से संबंदित घटनाओं में ठाने जिले में कई कारे भी छटी करस्त हो चुकी है और साथी जिस तरह से दो लोगों के नाले में बहने की चली गई है लेकिन लगतार प्रयास किये जा रहा है नाले में बहने के बाद यूवक का शव कहां तक गया है लगतार उसे ढूंडने की कुशिश की जा रही है जिस तरह से मारासु के कई शहर में जमकर बारिश हो रही हालात यह है कि कई जगा घुटनों तक पानी तक भर है कहीं बाट जैसा नजर आ रहा है मंजर नजर आ रहा है मुंबई के मुंबई में पिछले 24 गंटों से बारिश के चलते जोपड़ी पर पेड़ किरने से एक बाइस व्यक्ति की भी मौत हो गई और एक अन्य घायल भी बताया जा रहा है